नमस्कार, ek news 24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ तान्या सिंह। बात करेंगे राजनीति की बड़ी खबरों के बारे में। केंद्रीय मंत्री जीतन राम मांझी ने बुधवार को इमामगंज विधानसभा क्षेत्र के उपचुनाव को लेकर आधा दर्जन से अधिक गांवों का दौरा किया है। इस दौरान उन्होंने ग्रामीणों से मुलाकात की और अपनी बहू दीपा मांझी के लिए वोट भी मांगा है। यह उपचुनाव इमामगंज विधानसभा सीट पर हो रहा है, जो जीतन राम मांझी के सांसद बनने के बाद खाली हो गई थी। अब उनकी बहू दीपा मांझी को हमसे पार्टी की उम्मीदवार बनाया गया है। उन्हें जिताने के उद्देश्य से मांझी ने कोठी थाना क्षेत्र के लावावार कोठी, बीकोपुर और सलैया थाना क्षेत्र के सेवती, मंझौली, पोखरी, सलैया आदि गांवों का भ्रमण किया। मांझी ने इन सभी गांवों में लोगों से मुलाकात कर दीपा मांझी के पक्ष में मतदान की अपील की। उपचुनाव के मद्देनजर एनडीए गठबंधन की एक बैठक भी बुधवार को इमामगंज के नीलांचल गार्डन होटल में आयोजित की गई थी। बैठक की अध्यक्षता भाजपा के जिलाध्यक्ष प्रेम प्रकाश उर्फ चिंट ने और संचालन जदयू जिलाध्यक्ष द्वारिका प्रसाद ने किया था। इस बैठक में एनडीए के कई प्रमुख नेता शामिल हुए, जिनमें से भाजपा प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल, जदयू प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा, बिहार सरकार के मंत्री डॉक्टर प्रेम कुमार, टिकारी विधायक अनिल कुमार, पूर्व मंत्री विनोद प्रसाद यादव, बाराचट्टी विधायक ज्योति देवी, बगहा विधायक राम सिंह, प्रदेश मंत्री ललन मंडल, धनंजय शर्मा, जिलाध्यक्ष बंटी कुशवाहा, लोजपा रामविलास के जिलाध्यक्ष दिलीप सिंह और हमसे के जिलाध्यक्ष नारायण मांझी प्रमुख रूप से शामिल थे। ग्रामीण क्षेत्रों के दौरे के दौरान जीतन राम मांझी ने स्थानीय निवासियों से मुलाकात की और उन्हें अपनी बहू दीपा मांझी के लिए समर्थन देने की अपील की है। उन्होंने ग्रामीणों को बताया कि दीपा मांझी उनके मार्गदर्शन में काम करेंगी और उनके द्वारा शुरू किए गए विकास कार्य को आगे बढ़ाएंगी। मांझी ने यह भी कहा है कि दीपा मांझी की जीत से क्षेत्र में विकास के नए अवसर पैदा होंगे और स्थानीय समस्याओं का समाधान तेजी से किया जाएगा। उन्होंने ग्रामीणों को विश्वास दिलाया कि उनकी बहू इस क्षेत्र की सेवा करने के लिए पूरी तरह से समर्पित रहेगी और उनकी प्राथमिकता क्षेत्र की प्रगति और विकास होगी। मांझी के इस दौरे का उद्देश्य ग्रामीणों के बीच दीपा मांझी के प्रति समर्थन बढ़ाना और उन्हें चुनाव में जिताने के लिए प्रेरित करना था। इसके अलावा एनडीए घटक दलों की संयुक्त बैठक में भी उपचुनाव के लिए रणनीतियों पर विस्तार से चर्चा की गई। बैठक में मौजूद सभी नेताओं ने एकजुट होकर दीपा मांझी को चुनाव में समर्थन देने की बात कही है। उन्होंने कहा कि एनडीए गठबंधन की मजबूत स्थिति और सरकार के द्वारा किए गए विकास कार्यों के आधार पर चुनाव में जीत सुनिश्चित की जा सकती है। नेताओं ने कहा कि यह उपचुनाव महत्वपूर्ण है और इसे जीतने के लिए सभी घटक दलों को एक साथ मिलकर काम करना होगा। बैठक में इस बात पर भी सहमति बनी कि एनडीए के सभी दल चुनाव प्रचार के दौरान सामूहिक रूप से काम करेंगे और क्षेत्र में विकास मुद्दों को जनता के सामने प्रभावी ढंग से प्रस्तुत करेंगे।
इस अवसर पर भाजपा प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल और जदयू प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा ने भी अपने विचार रखे हैं। उन्होंने कहा है कि इस उपचुनाव में दीपा मांझी की जीत एनडीए की ताकत को और भी मजबूत करेगी और इमामगंज विधानसभा क्षेत्र में विकास की गति को और भी तेज करेगी। एनडीए के नेताओं ने चुनाव प्रचार के दौरान संयम और धैर्य रखने का भी आग्रह किया है और कहा है कि जनता के बीच जाकर किए गए विकास कार्य को उजागर करना चुनावी सफलता की कुंजी होगी। जीतन राम मांझी के इस जनसंपर्क अभियान और एनडीए घटक दलों की संयुक्त रणनीति से स्पष्ट है कि दीपा मांझी की जीत के लिए पूरी ताकत झोंकी जा रही है। ग्रामीणों के बीच उनकी अपील और एनडीए के नेताओं की रणनीति से यह उम्मीद की जा रही है कि आगामी उपचुनाव में दीपा मांझी को जनता का व्यापक समर्थन मिलेगा। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए news24। धन्यवाद।